Good evening and welcome to the chemical science. तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम फ्राइज rearrangement. इससे पहले के वीडियो में हमने काफ़ी सारी rearrangement देख ली है। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम फ्राइज rearrangement. Fries rearrangement में जो होता है हमारे सबसे पहले होगा हमारे पास कोई फिनाइल एसीटेट या फिर इसे हम कहते हैं एस्टर ऑफ फेनॉल। ये वाला जो ऊपर वाला हमारे पास ये ग्रुप है, अगर इसको हटाकर हमारे यहाँ पर एच लगा होता है तो ये होता है हमारे पास फेनॉल। उस एच को हटाकर हम यहाँ पे लगा देते हैं सी ओ सी एच थ्री, तो ये ऊपर वाला ग्रुप हो जाता है एस्टर। तो इसका नाम होता है एस्टर ऑफ फेनॉल, क्योंकि ये था पहले फेनॉल, अब ये हो गया एस्टर, एस्टर ऑफ फेनॉल। ठीक, हमारे पास होता है सबसे पहले हमारे पास होना चाहिए फिनाइल एसीटेट या फिर इसका दूसरा नाम है एस्टर ऑफ फेनॉल। ये होना चाहिए जो हमारे पास रिएक्टेंट होगा। और ये, ये रिएक्शन होती है लेविस एसिड के प्रेजेंस में। ज़्यादातर केसेस में हमारा यूज़ होने वाला होता है A L C L three, और कहीं कहीं पर हम देखेंगे Z N C L four भी। ठीक है, हमारा इसमें जो रिएक्टेंट होता है वो होता है फिनाइल एसीटेट या फिर जिसे हम कहते हैं एस्टर ऑफ फेनॉल। और ये रिएक्शन होती है लेविस एसिड के प्रेजेंस में, होगा हमारे A L C L three. और इसमें जो प्रोडक्ट बनता है वो होता है हमारे पास फेनाइलिक कीटोन। ठीक, और इन जनरल हमारे पास अगर लो टेम्परेचर दिया होगा तो हमारे पास पैरा आइसोमर मेजर बनेगा, और हाई टेम्परेचर अगर दिया हो तो हमारे पास आर्थो आइसोमर जो होगा मेजर बनेगा। अब ये क्या है, कैसे है, उसको हम डिस्कस करते हैं मैकेनिज्म से। पहले रिएक्शन देख लेते हैं। देखिए हमारे पास ये रही फेनाइल एसीटेट, इसको हमने किया A L C L three के प्रेजेंस में और हीट करी है, तो यहाँ पर बना ये हमारे पास आर्थो आइसोमर और यहाँ पर बना ये पैरा आइसोमर। ठीक, मेजर कौन बनेगा, माइनर कब बनेगा, यहाँ पर लिखा गया है। जब हमारे पास लो टेम्परेचर होगा तो पैरा वाला मेजर बनेगा, और जब हाई टेम्परेचर होगा तो आर्थो वाला मेजर बनेगा। जब हमारे पास कोई भी सिर्फ हीट दी हो तब हमारे पास कौन सा मेजर बनेगा, इसको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। पहले हम मैकेनिज्म देख लेते हैं। मैकेनिज्म इसकी जो हमारी हो दो पार्ट में डिवाइड होती है। सबसे पहले होती है हमारे पास इसकी जो पहली मैकेनिज्म है वो होती है हमारे पास इंटरमॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। इसके बाद जो दूसरी हम देखेंगे इंट्रामॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। सबसे पहले हम देख लेते हैं इंटरमॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। चलिए देखते हैं, थोड़ा आराम से ही देखेंगे, मैंने लगता है बहुत जल्दी जल्दी बोल दिया। चलिए पहले इसको लिखते हैं, फिर इसको A L C L three कराते हैं, फिर उसके बाद करते चलते हैं। ये रहा हमारे पास ester of phenol C O C H three. जब हम इसको करेंगे A L C L three के प्रेजेंस में, हम इस ग्रुप को इस साइड दिखा दें तो ज़्यादा अच्छा है ना। ये C O C H three, ठीक है, क्योंकि अब इस ऑक्सीजन के पास हमारे पास है लोन पेयर। अभी अपने लोन पेयर से इस पर अटैक करेगा, यहाँ पर ये ए एल सी एल थ्री से जुड़ जाएगा और ऑक्सीजन पर आएगा हमारे पास पॉजिटिव चार्ज।
और ये जो हमारी जैसी रिंग है वो वैसी रहेगी। यहाँ पर आ जाएगा ओ, इधर है सी ओ सी एच थ्री, इसको ऐसे ही लिख लेंगे। और ऑक्सीजन पर आ गए हमारे पास पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन देकर इसे बॉन्ड बनाया है A L C L three से, और इसको एक इलेक्ट्रॉन मिला है तो इस पर आ जाएगा माइनस चार्ज। ठीक, अब इसके बाद क्या होगा, इधर तो ये बॉन्ड बन गया, अब इस ऑक्सीजन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, तो ये वाला बॉन्ड जो है वो ऑक्सीजन ले लेगा। यहाँ से सी ओ सी एच थ्री और इस कार्बन पर प्लस यहाँ से निकलेगा और यहाँ से हो जाएगा हमारे पास ओ पे ओ न्यूट्रल हो जाएगा, O A L C L three यहाँ पे लगा होगा। ये हमारी पूरी ये जो हमारे पास बेंजीन रिंग पूरी रहेगी और यहाँ पर ये हो जाएगा ओ, इससे लगा A L C L three, इस पर है माइनस चार्ज और प्लस इसके साथ हमारे पास निकला हुआ है सी एच थ्री सी ओ और सी पर पॉजिटिव चार्ज। ये रहा सी ओ, इस सी पर पॉजिटिव चार्ज, इधर लगा हुआ है सी एच थ्री। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से हमारी रिएक्शन चलेगी आर्थो की तरफ और पैरा की तरफ। कब हमारे पास आर्थो बनेगा, कब हमारे पास पैरा बनेगा। चलिए सबसे पहले आर्थो प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं हम। तो सबसे पहले इसको लेंगे और इसको लेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे हम कैसे आर्थो तक पहुँचते हैं। चलिए सबसे पहले इसको लेते हैं। यहाँ पे रहा ओ, यहाँ पे रहा A L C L three minus, इसके पास यहाँ पर है लोन पेयर ना, तो अब ये जो अपने लोन पेयर से इधर देकर इधर एक बॉन्ड बनाएगा, इधर ऑक्सीजन के बगल में ऑक्सीजन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा, और जैसे ही इस कार्बन का एक डबल बॉन्ड मिलेगा तो ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरह से मूव हो जाएगा। तो यहाँ पर आएगा हमारे पास माइनस चार्ज, जो जैसे उसको पहले वैसे लिख लेंगे। यहाँ पर रहा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इससे लगा हुआ A L C L three minus, और यहाँ से ये डबल वाला बॉन्ड हटा है और यहाँ पर आया है हमारे पास माइनस चार्ज। दो इलेक्ट्रॉन के साथ होता है माइनस चार्ज, हम यहाँ पर माइनस चार्ज दिखा देंगे। अब इसको हम रिएक्शन कराएंगे इससे सी ओ सी एच थ्री से। ये रही हमारे पास सी ओ सी एच थ्री को हम इधर कर देते हैं और इसके पास रहा ये पॉजिटिव चार्ज। अब ये निगेटिव और पॉजिटिव जो है वो आपस में इधर बॉन्ड बना लेंगे, इन दोनों के बीच में आपस में बॉन्ड बनेगा। ये निगेटिव अपना एक इलेक्ट्रॉन देकर इधर पॉजिटिव वाले के साथ अपना बॉन्ड बनाएगा।
अब ये यहाँ पर हो गया हमारे पास सी ओ सी एच थ्री, इस तरह से दिखा देते हैं यहाँ पर। अभी हम आगे बाउंड दिखा देंगे। और <coughs> यहाँ तक हो गया। अब यहाँ पर हमारे पास इस कार्बन के पास अभी भी देखिए वन टू थ्री, अभी तीन बांड है ना, चौथा बांड जो हमारा वो है हाइड्रोजन से। अब ये वाला हाइड्रोजन जो वो अपना बांड इस साइड देगा और ये वाला बांड जो इस साइड मूव होगा। इसके बाद हो जाएगा हमारे पास ये बेंजीन रिंग पूरी हमारी बन जाएगी और इधर आ जाएगा ऑक्सीजन, ये हो जाएगा A L C L three minus और इधर हो जाएगा हमारे पास C O C H three. ठीक, अब इसको हम नेक्स्ट स्टेप में एच प्लस से कर देंगे, किसी एसिड के प्रेजेंस में कर देंगे एच प्लस से, तो यहाँ से हो जाएगा हमारे पास ओ एच और यहाँ से A L C L three minus निकल जाएगा, नहीं A L C L three निकल जाएगा, minus A L C L three निकल जाएगा और एच आके यहाँ पे लग जाएगा। तो ये रही हमारे पास पूरी बेंजीन रिंग, इधर आ जाएगा हमारे पास ओ एच और यहाँ पर हमारे पास बचा सी ओ सी एच थ्री। ठीक है, तो अभी ये बन गया हमारे पास आर्थो आइसोमर। ये आर्थो आइसोमर हमारे पास बन चुका है। अब हम अगर हमारे पास पैरा आइसोमर बनाना हो तो अभी फिर हम इसको लेंगे, फिर इसको लेंगे। जैसे यहाँ पर हमने इसको लिया था, इस बांड को हमने यहाँ यहीं पर ये रोक दिया था ना, तो इस बांड को हम इस साइड कर देंगे, फिर इस बांड को हम, यानी कि <clears throat> आर्थो पोजीशन अगर हमारा आर्थो प्रोडक्ट बनाना है तो माइनस चार्ज हमें आर्थो पर लाना होगा। अगर हमें पैरा पैरा बनाना है, पैरा प्रोडक्ट, तो इस माइनस को हमें इस पैरा पोजीशन पर ले जाना होगा। तो जैसे ही ये बांड इस साइड मूव करेगा तो ये वाला बांड इस साइड मूव करेगा और ये वाला बांड इस साइड से, ये वाला बांड इस साइड देकर इधर कार्बन पर टूटेगा तो यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज, तो यहाँ पर माइनस आएगा, तो अब ये इससे रिएक्ट करके यहाँ से जब रिएक्शन होगी तो अभी यहाँ, यहाँ पर जुड़ेगा। चलिए उसको भी देखते हैं कैसे होगा, नीचे ही कर लेते हैं। तो इसके पास इधर लोन पेयर, इसने अपना बांड इधर दिया, इसने इधर दिया और इसने इधर दिया, तो माइनस चार्ज जो आएगा वो आ जाएगा इस बार नीचे की साइड, माइनस चार्ज आ गया यहाँ पर, और डबल बांड एक हमारा यहाँ पर पहले से, और ये वाला बांड इधर घूमेगा तो डबल बांड यहाँ पर आ जाएगा, और इधर हमारे पास आ जाएगा ओ पे, पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पर आएगा A L C L three negative पहले से। अब हम इसको करा देंगे सी ओ सी एच थ्री से, यहाँ पे पॉजिटिव। अब ये इसे बांड बना लेगा नीचे की साइड, तो इधर डबल बॉन्ड, इधर डबल बॉन्ड, ये रहा ओ, इधर रहा A L C L three minus, oxygen पर है पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे डबल बॉन्ड होगा तब ना पॉजिटिव आएगा, हाँ यहाँ पर डबल बॉन्ड है, और यहाँ पर आया हमारे पास सी ओ सी एच थ्री। चलिए सी ओ सी एच थ्री हम इस तरह लिख देते हैं, पूरा लिखेंगे नहीं हम इसकी तरह, आप लिखना चाहते हो इस तरह से लिख लें, जगह नीचे कम है। अब जैसे कि अब यहाँ <clears throat> अब जब यहाँ पर हो चुका था तो यहाँ से एच निकला था, यहाँ पर भी एच है, वो वाला एच निकलेगा, ये वाला एच इधर, ये वाला बॉन्ड इधर, और ये वाला बॉन्ड इस साइड से ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ पर अब ये एक डबल बॉन्ड इधर, एक डबल बॉन्ड इधर, एक डबल बॉन्ड इधर, ये पूरी बेंजीन हमारी एरोमेटिक हो जाएगी, पूरी बेंजीन हो जाएगी हमारी। तो ये इधर, ये इधर, ये इधर, इधर ऑक्सीजन हो जाएगा न्यूट्रल, और ये हो जाएगा A L C L three minus, और नीचे की साइड हो गया हमारे पास सी ओ सी एच थ्री। अब इसको हम कर देंगे एच प्लस से, तो यहाँ से A L C L three निकल जाएगा, हो जाएगा minus A L C L three यहाँ से निकलेगा, और यहाँ पर हो जाएगा ओ एच, और यहाँ से बन जाएगा हमारे पास पैरा प्रोडक्ट। ये रहा हमारे पास सी ओ, ये रहा सी एच थ्री, ये इस तरह, ये इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ओ एच। ये बन गया हमारे पास पैरा आइसोमर। ठीक है, तो ये थी फ्राइज rearrangement, ये थी रिएक्शन, ये थी इंटरमॉलिक्यूलर मैकेनिज्म यहाँ तक। फिर उसके बाद हमने बनाया आर्थो प्रोडक्ट, फिर उसके बाद हमने बनाया पैरा प्रोडक्ट। अब देखना है हमें इंट्रामॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। तो इंट्रामॉलिक्यूलर में क्या होगा, इंटरमॉलिक्यूलर में क्या था पहले वो समझिए। इंटरमॉलिक्यूलर में ये जो हमारा फेनाइल एसीटेट था और जो हमारे पास लेविस एसिड था वो अलग अलग था, ये भी अलग है, ये अलग है, दोनों सेपरेट है, अभी अलग अलग है। तो ये हो गई हमारी इंटरमॉलिक्यूलर। इंटरमॉलिक्यूलर में क्या होगा, हमारी रिएक्शन यहाँ से स्टार्ट होगी, दोनों आपस में मिले हुए हों। अब जैसे ये बॉन्ड इधर ब्रेक होगा तो यहाँ पर <clears throat> oxygen neutral हो जाएगा। फिर इसके बाद जब हम इसको देखेंगे अलग से तो ये इधर से बॉन्ड बनाएगा, फिर इधर माइनस आएगा, फिर अब ये वाला जो माइनस है वो इस सी ओ सी एच थ्री से अटैक करेगा जो कि पहले यहाँ पर था। और इंट्रामॉलिक्यूलर में क्या होगा, यही सारी चीज़ें जो है वो एक ही स्टेप में होगी। कैसे वो अभी हम देखते हैं, पहले आप इसको समझ लीजिए। यहाँ से इंटरमॉलिक्यूलर जो होगी, इंट्रामॉलिक्यूलर वो हमारी यहाँ से शुरू होगी, ठीक। और सब कुछ एक ही स्टेप में होगा। जैसे कि ये बॉन्ड इधर टूटेगा तो ये हो जाएगा न्यूट्रल, जैसे कि यहाँ पर हो रहा है न्यूट्रल। फिर उसके बाद अब इसके पास लोन पेयर है, अब ये लोन पेयर जैसे ही इधर देकर बॉन्ड बनाएगा, इधर आएगा माइनस, अब ये जैसे ही माइनस आएगा तो अब ये वाला माइनस इधर कार्बोनिल, जो हमारे पास इधर कार्बोनिल है, इस पर अटैक करेगा, <clears throat> फिर इधर अटैक करेगा, फिर ये वाला आ जाएगा इधर जुड़ जाएगा। सब कुछ एक ही स्टेप में होगा। जैसे कि मैंने इधर सेपरेट दिखाया, फिर इधर दिखाया, फिर इसको तोड़कर इधर दिखाया, फिर इससे माइनस ने attack C O C H three, यहाँ पर अलग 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 स्टेप में होता चला गया है। लेकिन इंट्रामॉलिक्यूलर में सब कुछ एक ही स्टेप में होगा। चलिए देखते हैं उसे भी।
अब देखते हैं इंट्रामॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। तो अब हम देख लेते हैं इंट्रामॉलिक्यूलर मैकेनिज्म। चलिए, जहाँ से हमें शुरुआत करना था मैंने वो चीज़ लिख दी है यहाँ पर, और जैसा कि मैं बहुत बता रहा था कि एक ही स्टेप में कैसे होगा, चलिए देखते हैं। इसके बाद हमारे पास होता है ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरह से ब्रेक। इंट्रामॉलिक्यूलर देखने से पहले आपको इंटरमॉलिक्यूलर बहुत ही बारीकी से समझ लेना है। चलिए अब इंट्रा देखते हैं। अब जैसे ये बॉन्ड इस साइड से ब्रेक होगा तो ये ऑक्सीजन हो जाएगा न्यूट्रल, जैसे ही न्यूट्रल होगा तो इसके पास अभी देखिए लोन पेयर है, तो अपने ये लोन पेयर से इधर बॉन्ड बनाएगा। अब जब इधर एक डबल बॉन्ड आएगा तो अब ये वाला बॉन्ड जो है वो इस साइड से यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा। अब यहाँ पर आया माइनस चार्ज, चलिए मैं यहाँ पर डेल्टा माइनस दिखाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आया माइनस चार्ज, अब ये वाला माइनस क्या करेगा, अब ये वाला बॉन्ड तो इधर टूट चुका है, इस पर आएगा पॉजिटिव चार्ज, अब ये वाला जो माइनस चार्ज है वो इस कार्बोनिल पर अटैक कर देगा और इससे बॉन्ड बना लेगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास जो होगा उसको हम लिखते हैं। तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पर, एक डबल बॉन्ड यहाँ पर, और इससे लग जाएगा यहाँ पर C O C H three, C O और इधर लगा सी एच थ्री, और इससे लगा हुआ है हमारे पास double bond O, double bond O, और इससे लगा हुआ है, इस पर आया ये ऑक्सीजन। जब इससे इस, इस बॉन्ड को जब हमने ऑक्सीजन को ब्रेक किया था तो ये हो गया था न्यूट्रल, और जैसे ही लोन पेयर से इधर बॉन्ड बनाया था इस पर आ गया फिर से पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पर A L C L three negative तो है ही, ठीक। अब इसके बाद का स्टेप आप जानते हैं, यहाँ से इसको निकालेंगे और यहाँ पे इस तरह से ब्रेक कर देंगे, फिर यहाँ पर इसको उसके अगले स्टेप में हम एच प्लस से कर देंगे। उसके बाद का स्टेप आपको इंटरमॉलिक्यूलर में बताया गया है। यहाँ से हो जाएगा ओ और ये ऑक्सीजन हो जाएगा न्यूट्रल, यहाँ पे आया माइनस, यहाँ पर ये रहा C O C H three. अब इसके बाद हम इसको कर देंगे एच प्लस से, तो यहाँ से minus L C L three निकल जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास ओ एच, और यहाँ पे हमारा बन चुका है ऑर्थो वाला प्रोडक्ट, ठीक। अब अगर हमें पैरा बनाना है तो इसको हम इधर और इसको इधर माइनस चार्ज इधर ला देंगे, बाकी स्टेप हमारा सेम होगा। चलिए उसको भी कर ही देते हैं, अब उसको छोड़ें क्या। इधर हमारे पास रहा ओ, इधर रहा A L C L three minus, oxygen पे रहा पॉजिटिव चार्ज, इधर रहा सी ओ सी एच थ्री। ये वाला बॉन्ड इस साइड ब्रेक होगा, ये न्यूट्रल, इसके पास लोन पेयर इधर बॉन्ड बनाएगा, फिर से आएगा पॉजिटिव चार्ज। अब ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरह से ब्रेक होगा और ये वाला बॉन्ड इस तरह से ब्रेक होगा, यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज और ये माइनस इस पर अटैक करके इधर एक बॉन्ड बनाएगा।
और नीचे की साइड आ गया हमारे पास सी ओ सी एच थ्री और डबल बॉन्ड हो जाएगा हमारा कुछ इस तरह से, ऊपर की साइड हो जाएगा हमारे पास डबल बॉन्ड ओ, इस पर आया पॉजिटिव चार्ज, इसके साथ लगा हुआ A L C L three minus. तो अभी यहाँ पर एक एच प्रेजेंट है, यहाँ पर ये इस तरह से निकलेगा, ये इस तरह से और ये इस तरह से। मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ें सारी पिछले मैकेनिज्म में देख चुके हैं हम। तो यहाँ पर हमारे पास हो जाएगी ये एक एरोमेटिक रिंग, यानी कि पूरी बेंजीन रिंग बन जाएगी। यहाँ पे सी ओ सी एच थ्री, यहाँ पे यहाँ पर आएगा ओ और इधर A L C L three minus. फिर इसको हम कर देंगे एच प्लस से, जैसे एच प्लस करेंगे तो यहाँ से एल सी एल थ्री निकल जाएगा, एल सी एल थ्री निकल जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ओ एच और नीचे की साइड इधर हमारा बन जाएगा पैरा आइसोमर। यहाँ पर आया हमारे पास सी ओ सी एच थ्री और यहाँ पर बन गया हमारे पास ओ एच। ठीक है, तो ये थी हमारी इंट्रामोलिकुलर मैकेनिज्म। यहाँ पर हमने देखा कि आर्थो कैसे बनेगा और यहाँ पर देखा हमने पैरा कैसे बनेगा। यहाँ पर यह था हमारे पास आर्थो आइसोमर और ये था हमारे पास पैरा आइसोमर। हम्म, हाँ, अब इसमें हम देखेंगे कि इसको हम शॉर्ट में कैसे इसकी शॉर्ट ट्रिक। उसके लिए मुझे मैकेनिज्म फिर से लिखनी पड़ेगी, मैकेनिज्म को मैंने मिटा दिया था। चलिए फिर से लिखते हैं। जो हमारे पास फेनाइल एसीटेट था उसको लिखेंगे, यहाँ पर ओ, इधर था हमारे पास सी ओ सी एच थ्री और इसको हमने किया था A L C L three के प्रेजेंस में, थोड़ी सी हीट थी। फिर फिर यहाँ पर हमारे पास प्रोडक्ट बना था, इधर आया था ओ एच और यहाँ पर आया था C O C H three plus, ये तो हमारे पास आर्थो वाला था, और हमारे पास पैरा वाला क्या बनेगा, यहाँ पर आएगा ये और यहाँ पर सी ओ, इधर आएगा सी एच थ्री और इधर आएगा ओ एच। तो देखिए इससे और उसमें क्या फ़र्क हो रहा है, उसी को हम पकड़ लें, वही हो जाएगी हमारे पास शॉर्ट ट्रिक। तो ये वाला ग्रुप जो है वो या तो आर्थो पे जाएगा या तो पैरा पे जाएगा, सी ओ सी एच थ्री या तो आर्थो पे जाएगा या तो पैरा पे जाएगा। अब आर्थो पे जाएगा तब जब हमारे पास होगा हाई टेम्परेचर ना, और पैरा पर तब आएगा जब हमारे हमारे पास होगा लो टेम्परेचर। हम्म, चलिए अभी हम इसके अगले एग्जाम्पल में देखेंगे कब हमें आर्थो बनाना है कब पैरा बनाना है, वो हम एग्जाम्पल में समझेंगे। फिलहाल हम ट्रिक समझते हैं। तो यहाँ से इस सी ओ सी एच थ्री को या तो आर्थो पे लगाएंगे या तो पैरा पे लगाएंगे, या तो आर्थो पर या तो पैरा पर, और जहाँ से हम इस सी ओ सी एच थ्री को निकालेंगे वहाँ पर एच कर देंगे। इतना ही करना है हमें एग्जाम्पल करने के दौरान। चलिए अब एग्जाम्पल से समझते हैं। बाकी ये थी हमारे पास इंट्रामोलिकुलर मैकेनिज्म, आप देख सकते हैं।
तो अब हम देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल शॉर्ट ट्रिक्स, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले एग्जाम्पल ये रहा हमारा, इसको देखते हैं। ये इस एग्जाम्पल को सबसे पहले कराया गया ए एल सी एल थ्री के प्रेजेंस में, और यहाँ पे टेम्परेचर दिया गया है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, यानी कि ए एल सी एल थ्री के प्रेजेंस में हमारा लेविस एसिड के प्रेजेंस में कराया जा रहा है, और ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस यानी कि हमारा है लो टेम्परेचर। लो टेम्परेचर पे हमारे पास मेजर वाला बनता है पैरा, <clears throat> यानी कि जो इसके पास हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा वो पैरा वाला बनेगा, हम मेजर वाला ही बनाएंगे। तो सबसे पहले जो रिंग है उसको हम पहले पूरी बना लेंगे इसको इस तरह से, और यहाँ पे सी एच थ्री लगा है, इसको हमें कुछ नहीं करना, जो जैसे दिया उसको वैसे ही बना लेंगे। और देखिए यहाँ से ये वाला जो था इसको हटा करके हम यहाँ यहाँ पर ओ एच करना है, और इसको हमें या तो आर्थो पर या तो पैरा पर लाना है। और यहाँ पर लो टेम्परेचर दिया गया है तो यहाँ पर बनेगा हमारे पास पैरा वाला प्रोडक्ट, तो इसको हमें पैरा पर लेकर आना है और इसको कर देना है ओ एच। यहाँ पे हम कर देंगे इसको ओ एच और इसको पैरा पर लाके कर देंगे सी ओ सी एच थ्री, बस हो गया। आप सी ओ सी एच थ्री को पूरा उस तरह से दिखा लें जिस तरह से हम दिखाते हैं, पूरा स्ट्रक्चर दिखा दें या तो वैसे ही दिखा दें। नीचे जगह कम थी तो मैंने वैसे ही दिखा दिया। अब इसी को हमें करना है A L C L three के प्रेजेंस में, और इसका टेम्परेचर दिया गया है one hundred sixty five degree Celsius, यानी कि ये हाई टेम्परेचर है। हाई टेम्परेचर पर हमारा पर बने, हमारा यहाँ पर बनेगा आर्थो वाला प्रोडक्ट। तो ये चीज़ हम पूरी इस तरह से बना लेंगे, और यहाँ पर जो ओ है उसके साथ एच बनाएंगे और इस चीज़ को हम आर्थो पर कनेक्ट कर देंगे। <coughs> ये रही पूरी बेंजीन रिंग, इधर रहा सी एच थ्री, ये जैसे रहे। इन सब चीज़ों के अलावा जो जैसे है वो वैसे ही पड़ा रहेगा। वहाँ पर हमें सी एच थ्री दिया जाए, कुछ भी दिया जाए, उससे हमें कोई लेना देना नहीं। यहाँ पे सी एच थ्री ऐसे था वो वैसे ही रहेगा, और यहाँ से हमें सी ओ सी एच थ्री को हटाकर यहाँ पर कर देना है एच, और जब हमारे पास हाई टेम्परेचर होता है तो वहाँ पर हमारे पास बनता है आर्थो वाला मेजर, तो आर्थो वाला हम यहाँ पर बना देंगे सी ओ सी एच थ्री। इस सी ओ सी एच थ्री को हम आर्थो पर कनेक्ट कर देंगे इस तरह से। ये हो गया हमारे पास पहला एग्जाम्पल। अब देखते हैं दूसरा। दूसरा में हमारे पास क्या है, ये चीज़ हमारी दी गई है, तो इधर हमारे पास कुछ भी दिया उससे हमें कोई लेना देना नहीं। यहाँ पे सी ओ सी एच थ्री जहाँ पर हो, हमारे पास ओ सी ओ सी एच थ्री यानी कि एस्टर, एस्टर वाला ग्रुप जहाँ पर होगा उसको हमें ध्यान देना है। तो इस चीज़ को हमें यहाँ से या तो आर्थो पे लगाना है या तो पैरा पे लगाना है, ये तो पता है। और यहाँ पर एच, एच आ जाएगा, ओ एच हो जाएगा, उतनी चीज़ हम पहले बना लें, फिर उसको डिसाइड करते हैं कि वो आर्थो पर जाएगा या पैरा पे जाएगा। ये हो जाएगा ओ एच, और यहाँ पे दो सी एच थ्री लगे हुए हैं, जो दोनों सी एच थ्री को उसको हम वैसे ही लिख देंगे जो जैसे लगे थे। अब ये सी ओ सी एच थ्री को आर्थो पे लिखें या पैरा पे लिखें, तो इसको हम डिसाइड करेंगे हीट टेम्परेचर क्या है, लो टेम्परेचर है या फिर हाई टेम्परेचर है। तो यहाँ पर ना तो लो टेम्परेचर दिख रहा है ना तो हाई टेम्परेचर दिख रहा है। जब हमारे पास जब ना लो दिखे ना हाई दिखे तब वहाँ पर हम बनाएंगे आर्थो वाला प्रोडक्ट।
C O C H three. Ortho वाला प्रोडक्ट क्यों बनाएँगे? क्योंकि आर्थो वाला जो प्रोडक्ट जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है कंपेरिजन टू पैरा आइसोमर, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। इस, इस ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के बीच में होती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ये कंपा-, ये वाला जो होता है हमारे पास आर्थो आइसोमर वाला, ये ज़्यादा स्टेबल होता है, इसलिए ये वाला हमारे पास मेजर वाला कंपाउंड यही बनता है ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आप लिख सकते हैं। अब आते हैं हम अपने तीसरे एग्जाम्पल की तरफ। हमारे पास एस्टर ऑफ फिनॉल, ये हमारे पास एस्टर और इससे लगी ये फिनॉलिक रिंग, इतना हमारे पास काफ़ी है। तो सी ओ सी एच थ्री को यहाँ से इस सी ओ सी एच थ्री को हम इस ऑक्सीजन से लगे या तो इस आर्थो पोजीशन पर या तो इस आर्थो पोजीशन पर लगा देंगे, और इस ऑक्सीजन को हम कर देंगे <coughs> एच। ये ऐसे ही था वो उसको वैसे ही रहने देंगे, और इस रिंग से जो हमारा था उसको हम कनेक्ट करने वाले हैं अभी। यहाँ देखिए ये ओ था तो इससे लगा देंगे एच। अब इस सी ओ सी एच थ्री को या तो यहाँ पर या तो यहाँ पर कहीं पर भी आप अटैच कर सकते हैं, क्योंकि इसकी पैरा पोजीशन पर तो ये जाएगा नहीं, क्योंकि उधर तो जगह ही नहीं है। ठीक है, ये हो गया हमारे पास तीसरा एग्जाम्पल। अब चौथे एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमारे पास एल सी एल थ्री दिए गए हैं और यहाँ पर है ओ सी एच थ्री, इधर है ओ सी एच थ्री। तो हमारे पास होना चाहिए एस्टर ऑफ फिनॉल, तो ओ सी एच थ्री यहाँ पर ये तो ईथर हो जाएगा ना, एस्टर हमारे पास यहाँ है ओ सी ओ सी एच थ्री। तो हमारे पास ये वाला जो है इसको हम यहाँ से हटा करके इस ओ के साथ एच कनेक्ट करेंगे और इसको हम लगा देंगे इस आर्थो पोजीशन पर, क्योंकि अब इसके पैरा पोजीशन पर ये तो जाएगा नहीं, क्योंकि इसकी जगह जो है वो पहले से ही बुक है। और इधर जो है ये वाली चीज़ें ये जैसे ही है वो उसको वैसे ही रहने देंगे, उसको वैसे ही लिख देंगे। इधर हो जाएगा आपके पास ओ सी एच थ्री, इधर है आपके पास ओ सी एच थ्री, इधर हो जाएगा सी ओ सी एच थ्री को हटा कर इधर हम कर देंगे ओ एच, और इस सी ओ सी एच थ्री को इस आर्थो पोजीशन पर कनेक्ट कर देंगे, यहाँ पर सी ओ सी एच थ्री। ये पांचवा एग्जाम्पल है। यहाँ पर बस A L C L three की जगह यहाँ पर है Z N C L four, वो हमारा कुछ नहीं करेगा, दोनों सेम एसिड है, वैसे ही रिएक्शन होगी हमारी। ये सी ओ सी एच थ्री को इस आर्थो पर लगा देंगे और इस ऑक्सीजन की जगह इस ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगा देंगे।
यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगा देंगे और यहाँ पर लगा देंगे सी ओ सी एच थ्री। ये हो जाएगा आपके पास प्रोडक्ट, आप आगे लिख लेंगे। तो अब हमने देख लिया है फ्राइज rearrangement और इसके बाद देख लिया हमने उसकी मैकेनिज्म, इंटरमॉलिक्यूलर मैकेनिज्म, इंट्रामॉलिक्यूलर मैकेनिज्म दोनों देख लिया। फिर इसके बाद हमने देख लिया इसका एग्जांपल भी, शॉर्ट ट्रिक भी देख लिया है। अब इसके साथ ही हम देख लेते हैं Photo Fries rearrangement, फिर उसके बाद हमारी फ्राइज rearrangement की वीडियो खत्म होगी। चलिए Photo Fries rearrangement क्या है उसको भी देख। अब हम देख लेते हैं photo Fries rearrangement. Photo Fries rearrangement में क्या होता है, रिएक्शन तो हमारा सेम होगा बस, बट ये रिएक्शन जो होती है वो लेविस एसिड के प्रेजेंस में नहीं होती है, होती है हमारी लाइट के प्रेजेंस में, एच न्यू के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। और यहाँ से जो हमारे पास बॉन्ड क्लीवेज होता था वो यहाँ से हमारे पास होगा होमोलिटिक, ये बॉन्ड जो ब्रेक होगा वो होगा हमारे पास होमोलिटिक ब्रेक, होमोलिटिकली। यहाँ पर हमारे पास रेडिकल बनेगा, यहाँ से कुछ इस तरह से, यहाँ पर आएगा ऑक्सीजन पर एक, और इधर वाला भी हम बाद में दिखाएंगे, पहले इसका हम रेजोनेंस देख लेते हैं। एक रेडिकल इधर है तो अब ये वाला कुछ इस तरह से ब्रेक होगा और ये कुछ इस तरह से, एक रेडिकल यहाँ पर, एक रेडिकल यहाँ पर, ये रेडिकल ये रेडिकल आपस में बॉन्ड बना लेंगे और इसके बाद यहाँ पर आएगा हमारे पास एक रेडिकल। तो ये हो गया हमारे पास डबल बॉन्ड ओ, इधर ये रहा और इधर आगे एक हमारे पास एक रेडिकल यहाँ पर। अब उसी तरह से ये इस तरह से ब्रेक हो जाएगा बॉन्ड, एक ये इस तरह से ब्रेक हो जाएगा, दोनों एक ही में मिल जा रहे हैं मेरे, ये इधर, ये वाला इधर। फिर अब ये वाला रेडिकल और ये रेडिकल इधर डबल बॉन्ड बना लेगा और यहाँ पर एक रेडिकल आ जाएगा। और एक रेडिकल आ गया यहाँ पर। इसके और भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, फिलहाल मेरा इतना काम से हो जाएगा। प्लस इसके पास हमारे, इसके बाद हमारे पास बचा है सी ओ सी एच थ्री और इस कार्बन के पास एक radical C O C H three और इसके पास एक रेडिकल। ठीक है, ये हो गई हमारे पास Photo Fries rearrangement में। Photo Fries में क्या होता है, लाइट के प्रेजेंस में होती है, और जो हमारे पास ये वाला बॉन्ड ब्रेक होता था पहले ही लेविस एसिड प्रेजेंस में जाएगा, फिर उसके बाद ये बॉन्ड ब्रेक होगा ना, और यहाँ पर डायरेक्टली ये बॉन्ड ब्रेक होगा, वो भी होमोलिटिकली ब्रेक होगा। ठीक, अब यहाँ से हमारे पास प्रोडक्ट तो दो ही बनने हैं, या तो आर्थो या तो आर्थो प्रोडक्ट बनेगा या तो पैरा प्रोडक्ट बनेगा। जैसे कि जब हमें आर्थो प्रोडक्ट बनाना है तो इस आर्थो वाले रेडिकल को हम इसको ले लेंगे और इसको लाकर इससे अटैच कर देंगे तो हमारे पास बन जाएगा आर्थो प्रोडक्ट। और हमें पैरा बनाना होगा तो इसको लेंगे और इससे नीचे ला के देंगे, वो हमारे जाएगा पैरा प्रोडक्ट। चलिए पहले इसको लेते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वाले को, जिस पर हमारे पास आर्थो पे रेडिकल है उसको लेते हैं सबसे पहले। एक यहाँ पर डबल बॉन्ड, एक यहाँ पर, इसके पास इधर है डबल बॉन्ड ओ और एक रेडिकल यहाँ पर है। अब इसको हमें कराना है C O C H three radical से, ये रहा सी ओ सी एच थ्री और एक रेडिकल यहाँ पर। तो अब ये दोनों रेडिकल क्या करेंगे, आपस में बनाएंगे बॉन्ड।
ये इस तरह से, ये इस तरह, ये इस तरह से, यहाँ पर हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ, इससे जुड़ जाएगा सी ओ सी एच थ्री। अब इसके बाद क्या होगा वो तो आप तो जानते ही हैं, रिंग तो पूरी एरोमेटिक होनी ही है। ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरह से होगा और ये वाला बॉन्ड इस तरह से, इस पर आएगा माइनस चार्ज, इस प्लस यहाँ से निकलेगा तो एच आके यहाँ पर लग जाएगा। ये इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा ओ एच और ये हो जाएगा सी ओ सी एच थ्री। यहाँ से बन गया हमारे पास आर्थो आइसोमर। ठीक है, ये आर्थो आइसोमर हमारे पास बन चुका है। अब हमें पैरा वाला बनाना हो तो ये रेडिकल वाला हम पैरा वाला ले लेंगे, पैरा पर ले जाएंगे। जैसे कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में देख चुके हैं कि आप कैसे पैरा पर पहुंचेगा, तो उसी को अब हम ले लेते हैं। ये डबल बॉन्ड यहाँ पर, ये डबल बॉन्ड यहाँ पर, डबल बॉन्ड ओ। अब ये रहा पैरा पर, इसको अब हम कराते हैं सी ओ सी एच थ्री से, जिसके पास रेडिकल है, तो अब बनाएगा ये वाला, ये रेडिकल इससे बॉन्ड बना लेगा, ये दोनों इससे बॉन्ड बना लेंगे, तो ये हो जाएगा कुछ इस तरह से। सी यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सी ओ सी एच थ्री, यहाँ पर है डबल बॉन्ड ओ। अब इसके पास यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन इस तरह से निकले, ये वाला बॉन्ड इस तरह से, ये वाला बॉन्ड इस तरह से, यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज, ये हाइड्रोजन पर आएगा प्लस, ये हाइड्रोजन आके यहाँ पे लग जाएगा। चलो इस और रिंग पूरी एरोमेटिक हो जाएगी आपकी बेंजीन रिंग। ये हो गया हमारे पास सी ओ, इधर कर देते हैं सी एच थ्री, ऊपर की साइड हो गया ओ एच। तो ये थी हमारे पास Photo Fries rearrangement, ये थी इसकी रिएक्शन, रिएक्शन, रिएक्शन मैकेनिज्म सब साथ ही में हो गया। तो Photo Fries rearrangement ये थी हमारी, हमने फ्राइज रीअरेंजमेंट तो देख ही लिया है। तो Photo Fries rearrangement and Fries rearrangement यहीं तक। इस तो आज की इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, खुदा हाफिज़।